जन्म तथा मृत्युके जार में उल्जे हुए जीव यदि अंजाने में भी अभी मैं स्रीमत भागोतम का रस्पान कर रहा था तो मेरे सामने एक श्लोक आया तो मैंने सुचे यह सभी लोगों के समक्ष आना चाहिए सभी लोगों को इसके बारे में पता लगना चाहिए तो आप लोगों के सामने लखना चाहूंगा इस लोग में बताते हैं इसका अर्थ है जन्म तथा मृत्युके जार में उल्जे हुए जीव यदि अंजाने में भी कृष्ण के पवित्र नामों का उचारड करते हैं तो वो तुरंत नुक्ष हो जाते हैं क्योंकि साक्षा भैवी इस नाम से भैवीत है समझ रहो मतलब जो डर है वो इस नाम से खुदी जाता है भगवान के नामों से पवित्र नामों से रागे कहते हैं जो तापर है इसका वासुजेव अथवा पूर्ण पूरसोत्तम भगवान कृष्ण सभी के परम नियनता है इस रिष्णी में कोई ऐसा नहीं है जो सर्वसक्तिमान के कुरोध से भैवीत ना हो रावर हीरने कस्तिपू कंस जैसे बिकट असुर तखा ऐसे ही अन्य सक्तिसादी जीव भगवान के दोरा माल डाले गए पराक्रमी श्री वसुदेव ने अपनी साधी निजी सक्तियां अ कि श्री कृष्णी के नाम से साच्छा भैवी भैवित रहता है यह इस बात का सूचक है कि कृष्णी का नाम भगवान कृष्णी से अभिन है अतहा कृष्णी का नाम स्वयं कृष्णी के ही समान है सतिमा है और उनमें तनिक भी अंतर नहीं है अतहा बड़े से बड़े संक जबकि इस्थिति में भी भगवान स्री कृष्ण के पवित्र नामों का लाब उठाया जा सकता है कृष्ण के दिभ्विनाम को चाहे अंजाने में या बाद्योकर उच्चारित करने पर जन्मत अफर्म रित्यु की जंजट से उबरा जा सकता है तो बिल्कुल भी मत चुकिए प्लीज रिप्या करके भगवान के नामों का उच्चारण करें जो भी आप कर रहे हैं उसको करते रहे हैं लेकिन उसके साथ में भगवान के अबीतर नामों का उच्चारण करते रहे हैं क्योंकि यही नाम ही है जिससे हम भगवान के पास वाप यह मंत्र से ही आपको भगवान के पास वपस जा सकते हैं Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare Hare By chanting this holy name, you can easily please to Krishna, you can easily go back to Godhead and you can easily please to your senses also by chanting this holy name. Thank you so much, Hare Krishna.